Everyone, this is Anam, welcome to PhD Jobs and Admission. So आज के इस वीडियो में हम Khwaja Moinuddin Chishti University, इस यूनिवर्सिटी के रीट एग्जामिनेशन के लिए यानी रिसर्च एंट्रेंस टेस्ट के लिए Research Methodology पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने जा रहे हैं। सो, हर एक क्वेश्चन का आपको डिटेल में एक्सप्लेनेशन मिल जाएगा, किस तरीके से आपको क्वेश्चन में, किस तरीके से आपको एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, क्वेश्चंस का कॉन्सेप्ट किस टॉपिक पर बेस्ड होगा, ठीक है, आपको किस तरीके से सॉल्व करना है क्वेश्चन को, ट्रिक्स आपकी किस तरीके से अप्लाई करना है, ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में मैंने आपके साथ डिस्कस करा है। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि इस यूनिवर्सिटी का यानी Khwaja Moinuddin Chishti Language University का जो आपका रीट एग्जामिनेशन है और you can say PhD entrance examination है, ये आपका 11th मई के दिन कंडक्ट करवाया गया है। तो याद रखिएगा आपके पास बहुत कम टाइम रिमेनिंग है प्रिपरेशंस के लिए। जितने जल्दी आप प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे उतनी अच्छा आपका सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो फॉर your Paper 1 जो कि Research Methodology होता है ना, आल्सो फॉर Paper 2 के लिए भी हम आपको स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते हैं, जिसके लिए आपको स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हो या फिर हमारे ऐप के थ्रू भी स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। ऐप के लिए लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो Research Methodology जो कि Paper 1 होता है आपके एग्जामिनेशन में, हम आपको Paper 1 के लिए वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड करेंगे जिसमें आपके MCQs, theory, previous year questions आपको हम सारे चीज़ें प्रोवाइड करते हैं वीडियो लेक्चर्स के थ्रू। Then आपको मॉक टेस्ट हम प्रोवाइड करेंगे, टोटल 10 मॉक टेस्ट है, हर एक मॉक टेस्ट में 40 टू 50 MCQs हमने कवर कर रखा है। तो उस तरीके से आपके 400 टू 500 MCQs यहाँ पर हम कवर करवाते हैं। और साथ ही साथ आपको इंपॉर्टेंट नोट्स हम प्रोवाइड करेंगे जो कि आपके इंटरव्यू में भी काफ़ी हेल्पफुल आपके लिए रहेगा। Then revision PDF जिसमें 1500 से भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हमने कवर कर रखा है, जिसमें आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी मिल जाएगा। तो ये सारा स्टडी मटेरियल आपका बायलिंगुअल लैंग्वेज यानी हिंदी इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में आपको ये स्टडी मटेरियल हमारा देखने मिल जाएगा। और हमारे कोर्स की हम 100% पासिंग गारंटी देते हैं, यानी हम स्टूडेंट्स को इतना प्रिपेयर करवा देते हैं कि वो एटलीस्ट पासिंग मार्क्स तक तो मार्क्स स्कोर कर सके। तो जिसके लिए आपको स्क्रीन पर दिए गए इस नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू कॉन्टैक्ट करना है या फिर आप हमारे इस ऐप के थ्रू भी विजिट कर सकते हो, डेमो लेक्चर्स भी आप देख सकते हो और ऐप पर वन क्लिक में ही आप इजीली Research Methodology के स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। और साथ ही साथ Paper 2 का भी हम आपको स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करते हैं जिसमें आपको notes and most expected questions हम आपको प्रोवाइड करेंगे इन सारे सब्जेक्ट्स के लिए, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो। तो also for Paper 2, Paper 2 के लिए भी आप हमें इस दिए गए नंबर पर व्हाट्सएप के थ्रू कांटेक्ट कर सकते हो या फिर आप हमारे इस ऐप पर भी विजिट कर कर Paper 2 के स्टडी मटेरियल को एक्सेस कर सकते हो। सो that's it, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते, हम सेशन को स्टार्ट करते हैं। So let's begin with the What is the use of factorial analysis? इस क्वेश्चन में हमें पूछ रहा है कि फैक्टोरियल एनालिसिस का यूज क्या होता है। सो, याद रखिए रिसर्च में एक टर्म होता है फैक्टोरियल एनालिसिस, जिसका मतलब होता है कि reduction of data. So factorial analysis, अगर आपके पास बहुत ज्यादा डेटा होगा रिसर्च में तो जो अननेसेसरी डेटा होगा उसको रिड्यूस करने के लिए फैक्टोरियल एनालिसिस का यूज करा जाता है। अब मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल मेरे पास बहुत ज्यादा डेटा है, बहुत ज्यादा वेरिएबल्स है, जैसे variable A, B, C, variable D, variable E, variable F. अब मेरे पास इतने सारे वेरिएबल्स है, अब इतने सारे वेरिएबल्स पर मुझे फोकस करना, इनको ऑब्जर्व करना, इनको एनालाइज करना डिफिकल्ट हो जाएगा। अब रिसर्चर क्या करते हैं, जो वे ये वेरिएबल्स हमें दिए गए हैं ए से एफ तक, इन सारे वेरिएबल्स को रिसर्चर को एनालाइज करना मुश्किल होता है। तो रिसर्चर क्या करते हैं, इस डेटा को रिड्यूस करते जाते हैं और रिसर्चर ये पता लगाते हैं कौन से दो ऐसे वेरिएबल्स होंगे जिसकी वजह से ये सारे जो वेरिएबल्स एक दूसरे से लिंक्ड है और कनेक्टेड है। सो, जैसे मैं यहाँ पर देखूंगी कि यहाँ पर जो वेरिएबल बी है और वेरिएबल डी है, ये दोनों एक ऐसे वेरिएबल्स है जिसकी वजह से ये सारे वेरिएबल्स एक दूसरे से लिंक्ड है, सारे वेरिएबल्स एक दूसरे से कनेक्ट है। सो रिसर्चर क्या करेंगे, जो अननेसेसरी डेटा है जो रिसर्चर को रिक्वायर्ड नहीं है, सो इन सारे डेटा को रिसर्चर मिनिमाइज कर देंगे, रिड्यूस कर देंगे और जो वेरिएबल्स, जो दो वेरिएबल्स इंपॉर्टेंट है जिसको रिसर्चर को ऑब्जर्व करना चाहिए, एनालिसिस करना चाहिए, इन दो वेरिएबल्स को रिसर्चर चुन लेते हैं और उनको ऑब्जर्व करते हैं और एनालिसिस करते हैं। सो बेसिकली फैक्टोरियल एनालिसिस का मीनिंग क्या होता है और यूज क्या होता है कि रिसर्च में बहुत ज्यादा डेटा होने की वजह से रिसर्चर उन चीजों को, उन वेरिएबल्स को ऑब्जर्व नहीं कर पाते, एनालिसिस नहीं कर पाते, क्योंकि बहुत ज्यादा डेटा होने की वजह से रिसर्च जो होगी कॉम्प्लेक्स वे की तरफ चली जाएगी। सो इसलिए बहुत ज्यादा डेटा जब होता है सो उस डेटा को रिड्यूस करने के लिए फैक्टोरियल एनालिसिस का यूज करा जाता है और जो दो मेन वेरिएबल्स होते हैं उन दो वेरिएबल्स के बीच में रिलेशन को पता करा जाता है, उनके बीच में कैसा रिलेशनशिप है उसको अंडरस्टैंड करने के लिए फैक्टोरियल एनालिसिस का यूज करा जाता है। सो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा option C, to understand the relationship between two variables. Next, assignment of numerals to the objects to represent their attributes is known as. इस क्वेश्चन में हमें पूछ रहा है ऐसे कौन सा डेटा होता है जिसमें हम उस डेटा के जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं उन पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के जो कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं उनको एक नंबर देते हैं। सो, उस डेटा को हम क्या कहते हैं? सो, याद रखिएगा उस डेटा को हम कहते हैं नॉमिनल डेटा। तो रिसर्च में फोर टाइप्स के स्केल होते हैं जिसमें आपके पास डेटा होता है, जिसे हम nominal, ordinal, interval and ratio scale भी कहते हैं और नॉमिनल डेटा भी कहते हैं, यानी उस स्केल में हमारे पास कुछ ना कुछ डेटा होता है। जैसे यहाँ पर आपको इस डायग्राम में देखना है फोर टाइप्स ऑफ लेवल ऑफ मेजरमेंट होते हैं और स्केल स्केल्स ऑफ मेजरमेंट होते हैं, जिसे हम इस शॉर्ट फॉर्म से याद रखेंगे NOER, N for nominal, O for ordinal, I for interval and R for ratio. Nominal scale क्या होती है, जिसमें आपके पास जो भी डेटा होता है आप उस डेटा को उनके कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर डिवाइड करते हो। ऑर्डिनल में क्या होता है, आप एक डेटा को आपके एक ऑर्डर देते हो, रैंक देते हो। उसी तरीके से इंटरवल में, इंटरवल में आप ऑर्डिनल के सारे कैरेक्टरिस्टिक्स फॉलो करोगे, लेकिन इंटरवल में आपके पास जो भी डेटा होता है आप उसको एक इक्वल इंटरवल्स में अरेंज करोगे और इंटरवल में आपका जो जीरो होता है ये आर्बिट्री होता है। And last is ratio. Ratio में इंटरवल के सारे कैरेक्टरिस्टिक्स प्रेजेंट होंगे और रेशियो में जीरो का कुछ ना कुछ मीनिंग होगा। तो यही होते हैं आपके फोर लेवल ऑफ मेजरमेंट और फोर स्केल्स ऑफ मेजरमेंट, जिसे मैंने अपने लेक्चर सीरीज में डिटेल में एक्सप्लेन किया है। सो जिन स्टूडेंट्स ने लेक्चर देखा होगा उनको इजीली समझ में आ जा आ गया होगा कि लेवल ऑफ मेजरमेंट्स क्या होते हैं। सो इस क्वेश्चन में मैं पूछ रहा है ऐसे लेवल ऑफ मेजरमेंट, ऐसे स्केल जिसमें हमारे पास जो भी डेटा होता है उस डेटा को उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर उस ऑब्जेक्ट को और उस और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को हम एक न्यूमेरिकल से रिप्रेजेंट करते हैं, मतलब नंबर से रिप्रेजेंट करते हैं। जैसे मान लीजिए मेल है एंड फीमेल है, ओके, सो यहाँ पर एक कैरेक्टरिस्टिक्स है, ये ह्यूमन बीइंग की कैरेक्टरिस्टिक्स है, कोई मेल होगा कोई फीमेल होगा। अब नॉमिनल स्केल में क्या करते हैं, जो आपके पास डेटा होता है उस डेटे को आप नंबर देते हो। जैसे फॉर एग्जांपल मैं मेल को नंबर दे दूंगी प्लस वन और फीमेल को नंबर दे दूंगी मैं माइनस वन। सो यहाँ पर मैं क्या कर रही हूँ, मेरे पास जो भी डेटा है उसके कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे मैंने जो डेटा है वो डिवाइड की हूँ मेल और फीमेल्स को, उनको मैंने एक नंबर्स के फॉर्म में रिप्रेजेंट किया। तो ऐसा सिर्फ और सिर्फ आप नॉमिनल स्केल में करते हो और आपके पास नॉमिनल डेटा जो होता है उसमें आप करते हो। सो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा option A, nominal data. Next, what are the conditions in which type 1 error occurs? इस क्वेश्चन में भी पूछ रहा है दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा एक ऐसा ऑप्शन है अगर रिसर्चर उस ऑप्शन को परफॉर्म करते हैं और जो भी रिसर्च कर रहा है उस ऑप्शन को वो परफॉर्म करता है तो उसे हम कहेंगे कि उन्होंने टाइप वन एरर परफॉर्म किया। सो एरर क्या होता है आपको पहले तो ये पता होना चाहिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। एरर क्या होता है, जब भी रिसर्चर अपने हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं तो उनसे कुछ मिस्टेक्स हो जाते हैं, उन्हें हम कहते हैं एरर। अब रिसर्च में याद रखिएगा एग्जाम में इस टाइप के भी क्वेश्चन आते हैं कि रिसर्चर अपने रिसर्च में किस हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं। तो याद रखिएगा रिसर्चर अपने रिसर्च में सिर्फ और सिर्फ नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं और रिसर्चर से नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करने में कुछ मिस्टेक्स हो जाती है, उसी को हम कहते हैं, उस मिस्टेक्स को हम कहते हैं एरर्स। और रिसर्चर से जो एरर्स होता है वो दो टाइप का हो सकता है, टाइप वन एंड टाइप टू। अब इस क्वेश्चन में मैं पूछ रहा है कि टाइप वन एरर कब अकर होता है, तो इसके लिए आपको ये टेबल याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके पहले भी मैंने कई लेक्चर्स में ये टेबल आपको बताया है और इस टेबल के बेसिस पर मैंने नोट्स में इस टेबल को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करा है। अगर आप एक बारी नोट्स पढ़ लेते हो तो मैं अपने बैच के स्टूडेंट्स को कहूँगी कि एक बार आप नोट्स रीड कर लीजिएगा, तो ये आपको जो टाइप वन एरर टॉपिक है एंड टाइप टू एरर ये एकदम आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे कि आप टेबल में देख रहे हो, आप हमेशा और रिसर्चर जो भी रिसर्च कर रहे हैं हमेशा नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हैं। अगर नल हाइपोथेसिस ट्रू है और फिर भी रिसर्चर उसको रिजेक्ट कर देते हैं तो उस केस में आपका हुआ कि रिसर्चर ने टाइप वन एरर परफॉर्म किया और टाइप वन एरर को अल्फा एरर भी कहते हैं, अल्फा से डिनोट किया जाता है। उसी तरीके से टाइप टू एरर क्या होता है, टाइप टू एरर इस केस में होगा अगर आपकी जो नल हाइपोथेसिस है वो फॉल्स है, फॉल्स होने के बावजूद आप उसको एक्सेप्ट कर ले रहे हो। अगर नल हाइपोथेसिस फॉल्स है, आपने इसको एक्सेप्ट कर लिया तो यहाँ पर आपने टाइप टू एरर परफॉर्म किया और टाइप टू एरर को बीटा एरर भी कहते हैं। सो याद रखिएगा टाइप वन एरर कब अकर होता है, जब आपकी नल हाइपोथेसिस ट्रू हो। नल हाइपोथेसिस ट्रू होने पर भी आपने इसको क्या कर लिया, रिजेक्ट कर लिया, तो उस केस में आपने जो एरर परफॉर्म किया वो हो जाएगा आपका टाइप वन एरर, जिसे हम अल्फा से भी डिनोट करते हैं। तो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा option B, the null hypothesis get rejected even if it is true. Next, population divided into four equal groups of a particular variable group is. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि आपने आपकी जो पॉपुलेशन है उस पॉपुलेशन को आपने फोर इक्वल ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया। फोर इक्वल ग्रुप्स में आपके अपने पॉपुलेशन को डिवाइड कर दिया, सो उसे हम क्या कहेंगे, क्या उसे हम परसेंटाइल कहेंगे, क्वार्टाइल कहेंगे या फिर डेसाइल कहेंगे। सो यहाँ पर आपकी मान लीजिए कोई पॉपुलेशन थी, आपने उस पॉपुलेशन को फोर पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है, फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड एंड ये फोर्थ पार्ट। चार पार्ट में आपने उसको डिवाइड कर दिया। तो चार पार्ट में आपने आपकी पॉपुलेशन को अगर डिवाइड कर दिया तो उसे हम कहेंगे क्वार्टाइल। क्वार्टाइल का ही मतलब होता है फोर। ओके, क्वार्टाइल का मतलब होता है फोर, कि आपने आपकी पॉपुलेशन को फोर इक्वल ग्रुप्स में डिवाइड कर दिया, तो उसे हम कहते हैं क्वार्टाइल। परसेंटाइल क्या होता है, अगर आपने आपकी जो पॉपुलेशन है उसको हंड्रेड इक्वल ग्रुप्स में अगर आपने डिवाइड कर लिया तब आप उसे हम कहेंगे परसेंटाइल। परसेंटाइल का मतलब होता है हंड्रेड। डेसाइल, डेसाइल क्या होता है, अगर आपने आपके जो पॉपुलेशन है उसको टेन इक्वल ग्रुप्स में अगर डिवाइड कर लिया तो उसे हम कहेंगे डेसाइल। डेसाइल टेन होता है, क्वार्टाइल फोर होता है और परसेंटाइल हंड्रेड होता है। सो आपने यहाँ पर आपकी जो पॉपुलेशन है उसको फोर इक्वल ग्रुप्स में डिवाइड कर लिया, सो उससे हम कहते हैं क्वार्टाइल। सो याद रखना है क्वार्टाइल, क्वार्टाइल का मतलब होता है फोर। सो यहाँ पर फोर इक्वल ग्रुप्स है तो आपने आपकी पॉपुलेशन को फोर इक्वल ग्रुप्स में डिवाइड कर लिया तो उसे हम कहेंगे क्वार्टाइल। सो यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option B quartile. Next, the sampling interval K is determined by the equation. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है सैम्पलिंग इंटरवल जिसको आप कैसे रिप्रेजेंट करते हो, इसको आप किस इक्वेशन से डिटरमाइन करोगे। अब सैम्पलिंग इंटरवल होता क्या है आपको पहले ये पता होना चाहिए। तो सैम्पलिंग इंटरवल्स मतलब आप सैम्पल्स को कितने इंटरवल्स पर कलेक्ट कर रहे हो। तो सैम्पलिंग इंटरवल्स आप जनरली सिस्टमैटिक सैम्पलिंग में यूज करते हो। अब सिस्टमैटिक सैम्पलिंग में आप किस तरीके से सैम्पलिंग इंटरवल करते हो? अब मान लो जैसे आपकी जो पॉपुलेशन है वो 100 है। अब आपकी जो पॉपुलेशन है पूरी 100 पॉपुलेशन है, तो आप 100 के 100 पॉपुलेशन पर रिसर्च परफॉर्म नहीं कर सकते बिकॉज ये बहुत टाइम टेकन प्रोसेस हो जाएगा। तो 100 पॉपुलेशन है और आपको चाहिए जो मेरा सैंपल होगा वो सैंपल मैं सिर्फ 10 लोगों पर रिसर्च परफॉर्म करूंगा। तो आप क्या करोगे इस केस में, आप कुछ इंटरवल्स पर आपके पास पॉपुलेशन है और उस पॉपुलेशन में से आप कुछ इंटरवल्स पर सैंपल सेलेक्ट करोगे। तो इस केस में आपका जो सैम्पलिंग इंटरवल है जिसको आप के से रिप्रेजेंट करते हो, तो ये आपका हो जाएगा capital N divided by N. Capital N जिसको आप पॉपुलेशन कहते हो, आपकी पॉपुलेशन मान लो इस केस में 100 है और सैंपल आपको 10 चाहिए, तो यहाँ पर आपकी जो के की वैल्यू आ जाएगी वो हो जाएगी के, सैम्पलिंग इंटरवल हो जाएगा आपका के। सो के की वैल्यू 10 आ रही है, मतलब अगर आपकी जो पॉपुलेशन है वो टोटल 100 है, तो अगर आप पॉपुलेशन में से पहले पर्सन को सिलेक्ट करते हो तो आप 10 के गैप पर, आप दस, 10 के गैप पर आप क्या करोगे, 10 का गैप लोगे और देन 11th वाले पर्सन को सिलेक्ट कर लोगे। देन 11 वाले पर्सन को सिलेक्ट करने के बाद अगेन आप 10 का गैप लेकर ट्वेंटी फर्स्ट नंबर वाले पर्सन को सिलेक्ट कर लोगे। ऐसे ही आप 10 का गैप लेकर थर्टी फर्स्ट वाले पर्सन को सिलेक्ट कर लोगे। सो के जिसको आप सैम्पलिंग इंटरवल कहते हो, उसको उस, अ, उस फॉर्मूले को डिटरमाइन करने के लिए आपको इस इक्वेशन का यूज करना होता है, capital N divided by small N. Capital N आपके पॉपुलेशन होंगी, कितनी टोटल इंटायर पॉपुलेशन है डिवाइडेड बाय एन, कि आपको पॉपुलेशन में से कितना सैंपल चाहिए, तो वो आपको इस फॉर्मूले में पुट करना है। देन सैम्पलिंग इंटरवल की जो वैल्यू आएगी आपको उस इंटरवल से पॉपुलेशन में से सैंपल्स को सेलेक्ट करना होता है। सो यहाँ पर, अ, सैम्पलिंग इंटरवल को डिटरमाइन करने के लिए आपको इस इक्वेशन का यूज करना है, K is equals to capital, capital N divided by small N. So यहाँ पर आपका ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। Next, dash is a preferred sampling method for the population with finite size. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि ऐसी कौन सी सैम्पलिंग मेथड है जिसमें आप आपकी जो पॉपुलेशन में से जिन जिन मेंबर्स को सिलेक्ट करने वाले आपका जो सैंपल है उसे कुछ ना कुछ फाइनाइट साइज है, मतलब कुछ साइज डिसाइड कर लेते हो कि इतने मेंबर्स मैं सिलेक्ट कर लूंगी, इतने मेंबर्स को मैं सिलेक्ट कर लूंगा। सो वो कौन सी सैम्पलिंग मेथड है हमें वो फाइंड आउट करना है। सो वन बाय वन हम ऑप्शन देखते हैं। Option A area sampling. Area sampling क्या होता है, किसी भी एरिया का, ये ज्योग्राफिकल रिसर्च में ज्यादातर यूज करा जाता है एरिया सैम्पलिंग। किसी भी एरिया के कौन कौन से एरिया पर आप स्टडी करने वाले हो। तो यहाँ पर एरिया से रिलेटेड हमें कुछ गिवन नहीं है, हमें पॉपुलेशन से रिलेटेड है, पॉपुलेशन में से जो मेंबर्स आप सिलेक्ट करने वाले हो। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन है इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option B cluster sampling. Cluster sampling क्या होता है, जब आपकी जो पॉपुलेशन है बहुत लार्ज अमाउंट में पॉपुलेशन है तो उस पॉपुलेशन को आप होमोजेनियस ग्रुप्स में डिवाइड कर लेते हो और उसी ग्रुप्स को, पूरा ग्रुप को एक ग्रुप को लेकर आप उस पर रिसर्च करते हो। तो यहाँ पर ग्रुप के बारे में भी हमें नहीं बोला गया है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट है। Then option C purposive sampling.
पर्पसिव सैम्पलिंग क्या होता है? ये जिसमें आप आपके पर्पस, आपके जजमेंट, आपकी कन्वीनियंस की बेसिस पर से पॉपुलेशन में से मेंबर्स को सिलेक्ट कर लेते हो। यहाँ पर आप साइज नहीं डिसाइड करते, आपको लगता है कि मुझे इस पर्सन से डेटा मिल सकता है तो मैं इस पर्सन को ले लूंगा, मुझे इस पर्सन से डेटा मिल सकता है तो मैं इस पर्सन को ले लूंगा, मुझे इस पर्सन से डेटा मिल सकता है तो मैं इसको ले लूंगा, इससे नहीं मिल रहा है तो मैं कुछ और पर्सन के पास मूव करूंगा। यहाँ पर आपको डिसाइड नहीं करते, तो पर्पसिव सैम्पलिंग भी इस क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन नहीं होगा। Then option D systematic sampling. Yes, systematic sampling में आप डिसाइड कर लेते हो कि आप पॉपुलेशन में से कितने मेंबर्स को ले लोगे, एक फाइनाइट साइज रहते हैं आपकी सैंपल की। जैसे मान लीजिए इस डायग्राम में सिस्टमेटिक सैम्पलिंग में आप पहले क्या करते हो, एक पॉइंट सिलेक्ट करते हो रैंडमली, एक रैंडमली एक पॉइंट सिलेक्ट कर सकते हो। तो मैंने रैंडमली एक पॉइंट सिलेक्ट कर लिया। ये एक रूल होता है सिस्टमेटिक सैम्पलिंग में, क्या करते हैं रिसर्चर एक रैंडमली एक पॉइंट को सिलेक्ट कर लेते हैं, मतलब एक मेंबर को रैंडमली सिलेक्ट कर लेंगे। रिसर्चर ने जो मेंबर्स और मेंबर को रैंडमली सिलेक्ट कर लिया वो सेकंड नंबर, सेकंड पोजीशन पर वो मेंबर था। अब रिसर्चर ने क्या डिसाइड करा कि मैं हर आ, तीसरे मेंबर्स को अपने पॉपुलेशन में से सिलेक्ट कर लूंगा। सो रिसर्चर ने यहाँ पर क्या किया, एक दो और ये तीसरे मेंबर को सिलेक्ट कर लिया, फिर से वन टू ये थर्ड वाले मेंबर्स को सिलेक्ट कर लिया, then one two and again third. तो इस तरीके से रिसर्चर ने बारह पॉपुलेशन में से चार लोगों को सिलेक्ट कर लिया और ये उनका सैंपल बन गया जिन पर रिसर्चर अपनी स्टडी परफॉर्म करेंगे। तो यहाँ पर एक फाइनाइट साइज लिया रिसर्चर ने कि मैं अपनी पॉपुलेशन में से इतने इतने जो नंबर पर लोग आएंगे उन्हीं को सिलेक्ट कर लूंगा और उन पर मैं रिसर्च परफॉर्म करूंगा। तो इस तरीके से आप जब एक फाइनाइट साइज ले लेते हो पॉपुलेशन में से मेंबर्स का, तो उस सैंपल को आप क्या कहोगे, सिस्टमैटिक सैम्पलिंग। दैट्स why आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option D systematic sampling. Next, which one of the following is an example of sampling error? इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि सैम्पलिंग एरर का एग्जाम्पल हमें किस ऑप्शन में गिवन है। अब सैम्पलिंग के दो टाइप होते हैं, एक होता है सैम्पलिंग एरर और नेक्स्ट होता है नॉन सैम्पलिंग एरर। अब सैम्पलिंग एरर क्या होता है, जिसमें जो आपका जो सैंपल है वो पूरी पॉपुलेशन को, आपका जो सैंपल है वो पूरी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट नहीं करता है, वो होता है आपका सैम्पलिंग एरर। और नॉन सैम्पलिंग एरर क्या होता है, जो रिसर्चर से सर्वेस के थ्रू होती है, डेटा कलेक्ट करने के टाइम पर होती है, या फिर सैंपल्स लेते टाइम पर रिसर्चर से कोई मिस्टेक्स हो जाती है। जब रिसर्चर सैंपल कलेक्ट करते हैं उस टाइम पर रिसर्चर से मिस्टेक हो जाती है, तो वो हो जाएगा आपका नॉन सैम्पलिंग एरर। अब इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि सैम्पलिंग एरर का एग्जाम्पल हमें किस ऑप्शन में गिवन है। सो वन बाय वन हम ऑप्शंस देखते हैं। Option A, error at the time of coding and tabulation. तो एरर ऐसे टाइम पर जब कोडिंग और टैबुलेशन, मतलब रिसर्चर को इंफॉर्मेशन मिल गई रिस्पोंडेंट से और रिसर्चर अपने टेबल फॉर्म में और रिसर्चर उस इंफॉर्मेशन को फिल कर रहा है, तो उस टाइम पर रिसर्चर से मिस्टेक्स हो रही है, तो ये एरर आपका नॉन सैम्पलिंग एरर में आएगा। दैट्स वाई अगर आपका ऑप्शन है इनकरेक्ट हो जाएगा, बिकॉज ये सैम्पलिंग एरर का एग्जाम्पल नहीं है, ये नॉन सैम्पलिंग एरर का एग्जाम्पल है। Then option B, wrong information given by respondent. So respondent ने रिसर्चर को रॉन्ग इन्फॉर्मेशन दे दी, तो ये सर्वेस के थ्रू हो जाएगा। रिसर्चर सर्वेस के थ्रू डेटा कलेक्ट कर रहे हैं और रिस्पोंडेंट्स ने रिसर्चर को रॉन्ग इन्फॉर्मेशन दे दी, तो ये भी आपका नॉन सैम्पलिंग एरर का एग्जाम्पल होगा। दैट्स वाई आपका ऑप्शन बी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C, sampling frame error. Sampling frame error क्या होता है? पहले तो सैम्पलिंग एरर आपको पता होना चाहिए। सैम्पलिंग फ्रेम क्या होता है? क्या रिसर्चर अपने रिसर्च में एक लिस्ट बनाते हैं और उस लिस्ट में पॉपुलेशन के जो मेंबर्स होते हैं उनके सारी इंफॉर्मेशन प्रेजेंट होती है और इस लिस्ट का यूज करते हुए रिसर्चर सैंपल सेलेक्ट करते हैं। सो रिसर्चर जब सैम्पलिंग फ्रेम बनाते हैं, जब लिस्ट बनाते हैं पॉपुलेशन की, उस टाइम पर रिसर्चर से कुछ मिस्टेक हो जाएगी, कुछ रॉन्ग इन्फॉर्मेशन रिसर्चर फिल कर लेंगे लिस्ट में। सो ये एरर, ये भी नॉन सैम्पलिंग एरर का होगा क्योंकि ये रिसर्चर से हो रही है। दैट्स वाई पर आपका ऑप्शन सी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option D, sample not being representative of population. ऐसे सैंपल जो पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट नहीं कर रही है, सो ये आपके आएंगी सैम्पलिंग एरर में। सो ये ऑप्शन डी आपका सैम्पलिंग एरर का एग्जाम्पल हो जाएगा। दैट्स वाई आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option D, sampling not being representative of population, because sampling error ही होता है कि आपका जो सैंपल है वो पूरी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है। दैट्स वाई आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option D. Next, the kurtosis of any univariate normal distribution is. इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि अगर आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो नॉर्मल हो तो उस केस में आपकी कर्टोसिस की क्या वैल्यू होगी। सो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन मतलब आपका डिस्ट्रीब्यूशन कुछ इस तरीके से हो, उसे हम कहते हैं नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन। अगर आपका नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है जिसे हम मेसोकर्टिक भी कहते हैं, उस केस में आपकी कर्टोसिस, कर्टोसिस जिसे हम बीटा टू से डिनोट करते हैं, उसकी वैल्यू हो जाती है आपकी थ्री, इक्वल टू थ्री। याद रखिएगा जब भी आपका डिस्ट्रीब्यूशन नॉर्मल हो, मतलब कुछ इस तरीके से हो, अगर आपका डिस्ट्रीब्यूशन मेसोकर्टिक हो उस केस में आपकी कर्टोसिस यानी बीटा टू की वैल्यू थ्री हो जाती है। देन हम रिमेनिंग कर्टोसिस के बारे में देख लेते हैं, जैसे लेप्टोकर्टिक। लेप्टोकर्टिक को हम पॉजिटिव कर्टोसिस भी कहते हैं। पॉजिटिव कर्टोसिस की वैल्यू और लेप्टोकर्टिक की वैल्यू हमेशा ग्रेटर देन थ्री होती है, याद रखिएगा। लेप्टोकर्टिक जिसे हम पॉजिटिव कर्टोसिस भी कहते हैं, उसकी वैल्यू थ्री से ग्रेटर होती है एंड प्लेटिकर्टिक, प्लेटिकर्टिक की वैल्यू हमेशा थ्री से लेस होती है और मेसोकर्टिक की इक्वल टू थ्री होती है। प्लेटिकर्टिक जिसे हम नेगेटिव नेगेटिव कर्टोसिस भी कहते हैं। याद रखिएगा पॉजिटिव कर्टोसिस की थ्री से ग्रेटर देन वैल्यू, थ्री से ज्यादा वैल्यू होती है आपकी पॉजिटिव कर्टोसिस की, जिसे हम लेप्टोकर्टिक भी कहते हैं। नेगेटिव कर्टोसिस जिसे हम प्लेटिकर्टिक भी कहते हैं, उसकी वैल्यू थ्री से कम होती है, लेस देन थ्री होती है। एंड मेसोकर्टिक जिसे हम नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन भी कहते हैं, उसकी वैल्यू, उसकी कर्टोसिस की वैल्यू, इस केस में अगर आपका मेसोकर्टिक यानी आपका जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो नॉर्मल हो तो उस केस में आपकी कर्टोसिस की वैल्यू इक्वल टू थ्री हो जाती है। So for this question option B here is the right answer, three. Next, the data of research is, इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है कि रिसर्च में आपका जो भी डेटा होता है वो कौन से टाइप का होता है, क्या वो क्वालिटेटिव होता है या फिर क्वांटिटेटिव होता है, हमें ये फाइंड आउट करना है। तो रिसर्च में आपका दोनों भी टाइप का डेटा होता है, क्वालिटेटिव भी होता है और क्वांटिटेटिव भी होता है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। तो किस तरीके से आपके रिसर्च में डेटा क्वालिटेटिव एंड क्वांटिटेटिव होता है, जैसे मान लीजिए किसी फिल्म के रिव्यूज पर मुझे डेटा कलेक्ट करना है, उस फिल्म के बारे में मुझे एनालिसिस करना है, वो फिल्म कैसी थी, तो मैं लोगों से रिस्पॉन्स लूंगी, तो मुझे जो रिस्पॉन्स मिलेंगे दोनों भी टाइप के मिलेंगे, क्वालिटेटिव भी मिलेगा मुझे रिस्पॉन्स और क्वांटिटेटिव भी मिलेगा। क्वालिटेटिव किस तरीके से मिलेगा, मैं पूछूंगी कि उनको फिल्म की क्लैरिटी कैसी थी, तो वो यस नो टाइप में नहीं आंसर करेंगे, वो कहेंगे कि वो क्लैरिटी ऐसी थी, क्लैरिटी और अच्छी हो सकती, पिक्सल रेट क्या था, पिक्सल और अच्छा हो सकता था जिसकी वजह से क्लैरिटी और अच्छी हो सकती थी, एक्टर्स की एक्टिंग कैसी है, एक्टर की एक्टिंग कैसी है। सो, यहाँ पर आपको जो भी डेटा मिलेगा ये वर्ड्स और टेक्स्ट के फॉर्म में मिलेगा आपको, यस नो टाइप में, और आपको टिक मार्क कुछ नहीं करना है, आपको यस सॉरी वर्ड्स और टेक्स्ट के फॉर्म में आपको जो रिस्पॉन्स मिलता है, डेटा मिलता है, वो वर्ड्स और टेक्स्ट के फॉर्म में मिलता है, इसलिए इस केस में आपको क्वालिटेटिव डेटा मिलेगा। वेरास क्वांटिटेटिव, क्वांटिटेटिव क्या हो सकता है, जैसे कोई फिल्म है उसको रेटिंग करना है आपको, तो आउट ऑफ फाइव स्टार्स में से फाइव स्टार्स में से आप रेटिंग करते हो, आप कितने स्टार दोगे इस पर्टिकुलर फिल्म को, फोर स्टार, फाइव स्टार। सो ये आप बस स्टार दे रहे हो, आप यहाँ पर नंबर्स में काउंट कर रहे हो। आप ऐसा बोलोगे कि सेवेंटी परसेंट लोगों ने इस फिल्म को लाइक करा है, इस फिल्म को सेवेंटी परसेंट लोगों ने फाइव स्टार्स दिया है। सो आप यहाँ पर आपको जो डेटा मिल रहा है ये नंबर्स के फॉर्म में मिल रहा है। सो फिल्म के आप रिव्यूज ले रहे हो तो आपको रिसर्च में दोनों भी टाइप का डेटा मिल सकता है, क्वालिटेटिव भी मिलता है और क्वांटिटेटिव भी मिलता है। दैट्स वाई यहाँ पर आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option C, both A and B. Next, In which of the following sampling methods do the respondents themselves play a major role in the selection of sample? इस क्वेश्चन में हमें फाइंड आउट करना है ऐसे कौन से सैम्पलिंग टेक्निक होती है और ऐसा कौन सा सैम्पलिंग मेथड होता है जिसमें रिस्पोंडेंट का मेजर रोल होता है सैंपल्स को सेलेक्ट करने में। सो, वो आपकी सैम्पलिंग मेथड होती है स्नोबॉल सैम्पलिंग। सो, आपको ये याद रखना है स्नोबॉल सैम्पलिंग आपकी नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग मेथड का टाइप होती है।
जिसमें रिसर्चर अपने कन्वीनियंस के हिसाब से सैंपल्स को सेलेक्ट करते हैं। अब आपको ये बताना चाहिए कि स्नोबॉल सैम्पलिंग होती क्या है। अब स्नोबॉल सैम्पलिंग के लिए आपको इस डायग्राम को याद रखना है। अब मान लीजिए यहाँ पर ये रिसर्चर है, रिसर्चर को ये देखना है कि एक पर्टिकुलर सिटी है उसमें कितने परसेंट वुमेन ड्रिंक करती है, कितने परसेंट वुमेन अल्कोहल लेती है। तो यहाँ पर रिसर्चर क्या करेंगे, पहले एक रिसर्चर को एक वुमेन मिल जाएँगी और मान लो एक और मिल गई रिसर्चर को वुमेन जो अल्कोहल लेती है। सब क्या करेंगे, रिसर्चर इनको कहेंगे कि तुम जाओ और, और लोगों को कलेक्ट कर कर लाओ और वुमेन को कलेक्ट कर कर लाओ जो अल्कोहल लेती है। तो ये क्या करेंगे, ये जो रिस्पोंडेंट है ये खुद पॉपुलेशन को, पॉपुलेशन में से सैंपल्स को सिलेक्ट करेंगे और ऐसे वीमेन को सिलेक्ट करेंगे जो अल्कोहल लेती है। आगे ये भी जो रिसर्चर का रिस्पोंडेंट है ये भी क्या करेगा, कोई ऐसे लोगों को सिलेक्ट कर कर लाएगा, ऐसी वीमेन को सिलेक्ट कर कर लाएगा जो अल्कोहल लेती है। सो स्नोबॉल सैम्पलिंग में क्या होता है, रिस्पोंडेंट ही खुद और सैंपल को सिलेक्ट कर कर लेते हैं, लेकर आते हैं। सो स्नोबॉल सैम्पलिंग में रिस्पोंडेंट का मेजर रोल होता है, रिस्पोंडेंट मेजर रोल प्ले करते हैं। अब रही बात स्नोबॉल सैम्पलिंग, इसको स्नोबॉल क्यों कहते हैं? तो आपको ये याद रखना है, आपने जब देखा होगा कि अगर कोई हाई पॉइंट से बर्फ का, कोई बर्फ है जो हाई पॉइंट से गिर रही है, ओके, सो ये बर्फ का जो राउंड है अगर वो हाई पॉइंट से गिरती है तो ये बड़ा होकर ये और अपने साथ और बर्फ जमा होकर लेकर आता है। सो एक चैन बनाता है और जैसा देख रहे हो ये छोटा बॉल था और ये नीचे आते आते एक बड़ा बॉल बन गया। उसी तरीके से स्नोबॉल सैम्पलिंग में एक पर्सन होता है, एक ही पर्सन आता है, फिर उसके थ्रू और पर्सन आते हैं, इसलिए इस सैम्पलिंग को कहते हैं snowball sampling. So snowball sampling में ज्यादातर रिस्पोंडेंट का मेजर रोल होता है सैंपल्स को सेलेक्ट करने के लिए। दैट्स वाई पर आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। Then option B convenience sampling. Convenience sampling भी आपकी नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग मेथड का टाइप होती है, जिसमें रिसर्चर अपने कन्वीनियंस के बेसिस पर, रिसर्चर को लगता है कि मुझे इस पर्सन से सैंपल मिल सकता है, तो रिसर्चर उसमें अपनी कन्वीनियंस के बेसिस पर सैंपल्स को सेलेक्ट करते हैं। सो कन्वीनियंस सैम्पलिंग में रिस्पोंडेंट का ज्यादा मेजर रोल नहीं होता है, दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन बी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option C cluster sampling. Cluster sampling आपका प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग मेथड का टाइप होता है, जिसमें रिसर्चर पहले, रिसर्चर के पास एक पॉपुलेशन होती है, उस पॉपुलेशन को रिसर्चर ग्रुप्स में कन्वर्ट करते हैं। देन ग्रुप्स में कन्वर्ट करने के बाद रैंडमली उस ग्रुप को डायरेक्टली सेलेक्ट कर लेते हैं और वो उनका सैंपल बन जाती है। सो क्लस्टर सैम्पलिंग में भी रिस्पोंडेंट का मेजर रोल नहीं होता है, दैट्स वाई यहाँ पर आपका ऑप्शन सी इनकरेक्ट हो जाएगा। Then option D purposive sampling. Purposive sampling आपकी नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग मेथड का टाइप होती है, जिसमें रिसर्चर अपने पर्पस के, उनके जजमेंट के बेसिस पर पॉपुलेशन में से सैंपल्स को सेलेक्ट करते हैं। सो पर्पसिव सैम्पलिंग में भी रिस्पोंडेंट का मेजर रोल नहीं होता है सैंपल्स को सेलेक्ट करने के लिए, दैट्स वाई यहाँ पर आपको ऑप्शन डी भी इनकरेक्ट हो जाएगा। So here correct option is option A snowball sampling. And thank you for watching this video. See you tomorrow.